Okay student, today I discuss about a new topic which is the Mughal Empire in India. It is a part of the class 11 history, okay? Everyone follow the video, okay? Okay, this video में हम Hindi, Bengali, Mila के बोलूँगी, ठीके? तो सब लोग देखिए, first Mughal Empire of India, ठीके चे, first king कौन था Mughal Empire का? बाबर, ठीके, full name of बाबर, क्या है? जहाईर दिन महाम्माद बाबर, आचा, देखो, तोम्रों सब देखो, इखान देके आमना जानी, आमना फास से मिस्टर देके, आमादे मुलो तो MCQ आशपे, ठीके, ता जोन्नों सब आई, MCQ हिशावे, आमी, MCQ हिशावे, पोल देतों न जालिलोदिन महाम्माद बाबर, founder of the Mughal dynasty in India, तो इस में से क्या कोशन आ सकता है? तो दोनों मिला के बाबर का जनम हुआता, नेक्स बाबर का बाबर का बारे में, Born in 1483 AD, he lost his father Umar Sekh Mirja in 1494 AD, became the ruler of the small kingdom of Fargan in Central Asia, conspiring relation denoted and drove him out of internal troubles and qaibuls in 1504 AD. Okay, आचा देखे, हम इस वीडियो में थोड़ा थोड़ा जोड़ा इंपोर्टेंट टॉपिक है, ओई जस पढ़ाएंगे, ताइम तो नहीं है, अब लोगों को पता है, सेप्टर मों में अब लोगों को एक्जाम है, तो जो जो टॉपिक ज्यादा इंपोर्टेंट है, उस टॉपिक जस हम पढ़ाएंगे, नेक्स देखे, फास देखे, ये कोशन बहुत इंपोर्टेंट है, फास बैटल अप पनिपाथ कब हुआता और किसके किसके बीच में हुआता, 1526 AD में, बाबर, डिफिटेड, अनकील, इब्रायम, लोधी, फास बैटल अप पनिपाथ मियाद दिल ली, ये फास कोशन आ सकता है, नेक्स, कॉपी में सब लोग लिख लीजिए, इन 1527 AD, बाबर, डिफिटेड, अनकील, इन 1529, बाबर के साथ आफगन का एक फाइट हुआता, उसका नाम है बैटल अप घडगड़ा, ओके, नेक्स देखिए, हुमायन, बाबर का साथ के नाम क्या है, हुमायन, हुमायन क्या था, हुमायन से हम क्या पढ़ेंगे, हुमायन, हुमायन से हम पढ़ेंगे, 1539 में बैटल अप चोग सा हुआता, इस battle में हुमायन defeated हुआ था, कौन win हुआ था, सेश्याओ, ठीके, वो battle को बोलते है, battle of Bill Gumbach का उनोच, ओके, next, आखबर, आखबर तो हम लोगों पता ही है, आखबर तो बहुत famous king था, ठीके, इस में से बहुत सारा question हम लोग पढ़ेंगे, ओके, हुमायन का बेता का नाम क्या था, आखबर, हुइन, हुमायन, डाइट इंडर 1556, एडी, ही 13-year-old son, आखबर, डिकलर इंपरियर अप डिली, 22 गिल्वदा, गर्जिन बाइरम खा, ये question आ सकता है, आखबर का उस time, गर्जिन का था, बाइरम खा, ओके, आखबर का जनम भी हुआ था, कहा पर, आखबर क्य हुआ है, एक फोरेस्ट में, ठीक है, और उसका गर्जिन का नाम क्या है, बाइरम खा, ओके, अच्छा, इस time, सेगें, बाइटल अप पानिपाद, सेगें, बाइटल अप पानिपाद हुआ था, बाइरम खा, मतलब आखबर के साथ ही, 1556 में, आखबर के साथ ही, 1556 में, इसमें से क्या कोशन आएगा, बाइटल अफाल दीगा, काब होता है, 1576 में, ओके, नेक्स हम पढ़ेंगे, जहांगिर के बाड़े में, जहांगिर फाइनली, कंक्यूट मेर, आफ्टर दे सिविरल इन्वेशन आप 1615 AD, इन 1612 AD, असमन खान, दे अफगल लिडर अब बिंग आफ यहांगिर के ताइम में, उसका जो मुगल एंपएर में, टूर बूएस होते थे, टूर बूएस को है, बहुत नॉलेजबल पासन था, इसलिए उसे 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 को 12 बूएस बोल देते है, नेक्स देके, साहोजान, साहांगिर का बेटा था साहोजान, ठीके, ही Central Asia का बख बढधिक्ष कान एक सेक्टा ओके अगे अरंगोजेब लास्ट रूला था अरंगोजेब इसमें से कोशन आ सकते हैं अरंगोजेब कौन से सिख गुरु को मार्डर किये थे ठीके उसका नाम था गुरु टेक बहादू और इसमें से अकुपाइट कौन से जगा किये बिजापूर और 1686-80 में आर गलकांडो 1687 में कौन आटक किये थे कैप्चर के अरंगोजेब और एक नेम क्या है अलमगीर यह भी आ सकता है इसमें नहीं आप लोग लिग लीजिएका और उसको बोलते थे चत्रोपोती थीके अख उसको बोलते थे चत्रोपोती उसके सब लोग बोलते हैं बहुत सारे हिस्टोरियन भी बोलते हैं एक फोशन आ सकता है यह मनसबड़ी जाएगी तारी इसब सिस्टेम इस्टेम इस्टबलिस के थे आगबर ओके यह बहुत सारा पॉइंट है यह तो पढ़ने के कोई सवरुवत नहीं है क्यूंकि आप लोग को सौट कोशन आएगा जो आप लोग अभी कड़ा है इस वीडियो में